आज बिहार के डिप्टी सीएम यानी tejashwi yadav का जन्मदिन है। 9 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को जन्मे तेजस्वी 33 साल के हो चुके हैं। ऐसे में बीती रात उन्होंने अपने बड़े भाई और बिहार सरकार में मंत्री तेज प्रताप और मां राबड़ी देवी के साथ मिलकर जन्मदिन मनाया, जिसका वीडियो सामने आया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि तेजस्वी अपनी मां और भाई के साथ केक काट रहे हैं, साथ ही उसमें लगी मोमबत्ती को फूंक मारकर बुझाते हैं और फिर केक काटते हैं। इस दौरान तेज प्रताप और राबड़ी देवी ताली बजाकर उन्हें हैप्पी बर्थडे कहती हैं। केक काटने के बाद तेजस्वी अपनी मां और भाई को केक खिलाते हैं और फिर दोनों तेजस्वी को केक खिलाते हैं। अंत में मां और बड़े भाई का आशीर्वाद लेकर जन्मदिन के समारोह का समापन हो जाता है। जन्मदिन के मौके पर इस वीडियो में उनकी पत्नी राजश्री नहीं दिखी। कहा जा रहा है कि राजश्री दिल्ली में है। जो भी हो, बिहार का सबसे बड़ा राजनीतिक घराना और ऐसे शख्स का जन्मदिन जो खुद डिप्टी सीएम हो, माता और पिता दोनों कई टर्म सूबे के मुख्यमंत्री रहे हों और वो अपना जन्मदिन इतनी सादगी से मनाए, ये वाकई काबिले तारीफ है। जमीन से जुड़ा शख्स ही ऐसा कर सकता है। भाई मंत्री हाफ पैंट और शर्ट में, माँ एक सीएम सलवार समीज और दुपट्टे में और खुद डिप्टी सीएम शर्ट ट्राउजर के साथ पैरों में हवाई चप्पल और जन्मदिन पर केक काटने का मौका हो, इस तरह की सादगी आपको लालू परिवार में ही दिख सकता है। जन्मदिन मनाने के इस अंदाज का वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है। tej pratap yadav ने जन्मदिन के सेलिब्रेशन का वीडियो अपने Twitter पर शेयर किया है। इसके साथ ही उन्होंने छोटे भाई के लिए प्यारा सा मैसेज भी लिखा है। tejashwi yadav के लिए इस साल का जन्मदिन कई मायने में खास माना जा रहा है। जहां शादी के बाद यह उनका पहला जन्मदिन है, वहीं इस साल उन्हें फिर से डिप्टी सीएम बनने का मौका मिला है। बताया जा रहा है कि वो आज दोपहर की एयर इंडिया की फ्लाइट से दिल्ली के लिए रवाना होंगे। एयरपोर्ट से सीधे मीसा भारती के आवास पर जाकर अपने पिता लालू और बड़ी बहन मीसा भारती का आशीर्वाद लेंगे। साथ ही वहां मौजूद अपनी दूसरी बहनों और परिवार के अन्य सदस्यों की मौजूदगी में जन्मदिन मनाएंगे। फिर अपनी पत्नी राजश्री के साथ अपना जन्मदिन खास जगह जाकर मनाएंगे।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।